Hello everyone, welcome and welcome back to another video. और आज के इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ Rising Of The Shield Hero का सीजन नंबर टू का एपिसोड नंबर सिक्स। तो वीडियो का शुरू में ही हमें दिखाया जाता है कि जो रफ्टालिया थी वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज था, क्योंकि उसको अभी पता चला क्यों से ही कि ये जो ओस थे ये स्पिरिट टॉर्टोइज का फेमिलियर नहीं बल्कि खुद स्पिरिट टॉर्टोइज है। और उसके बाद जो क्यों था वो एक्सप्लेन करता है कि देखो अगर ये स्पिरिट टॉर्टोइज का फेमिलियर होता तो जैसे कि मैंने जितना भी फेमिलियर था जैसे कि बैट्स, येटीज़, मैं सबको अपने कंट्रोल में ला लिया, लेकिन ओस्ट अभी तक मेरे कंट्रोल में नहीं आए, इसका मतलब वो खुद एक स्पिरिट टॉर्टोइज है। बट एनीवेज अभी मैं तुम लोग को तबाही करने वाला हूँ। और वो, वो जो एरिया था वो एकदम हिलने लगता है, बहुत तबाही होता है। और तभी ओस्ट कहती है कि अभी जो स्पिरिट टॉर्टोइज है उसका फिर से सर एकदम कनेक्ट हो जाता है। और फिर से हमें बाहर का सीन दिखा जाता है जहाँ पे बहुत ही तबाही मच रहा होता है। और तभी वो जो बंदा था वो एकदम उसका जो क्रिस्टल था उसके बाहर एकदम एक कोट बना देता है, एकदम एक बैरियर बना देता है। और उसके बाद ही जो कियो था वो एकदम अपने दूसरे साइड में एक जगह दिखाता है जहां पे वो जो बाकी के तीन हीरोज थे उनको कैद करके रखा है। और वो जो कियो था वो कहता है कि ये लोग काफ़ी ज़्यादा वीक है, लेकिन इनका जो पावर है, इनका जो पावर सोर्स है, मैं वो सब इनसे ले लूँगा और वो एक बैकअप की तरह काम करेगा। और ये सब देखने के बाद ही जो रीशा थी वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है। और तभी कियो एक डिस्प्ले लगा देता है जहाँ पे जो स्पिरिट टॉर्टोइज है वो क्या कर रहा था वो सब कुछ दिखा जा रहा था। और तभी हमें दिखा जाता है कि और कोई नहीं बल्कि वहाँ पे फिटोरिया आ जाती है, वही, हाँ वही जो फ्लोरियल क्वीन थी। और वो आने के बाद ही फिर से अपना बहुत बड़ा रूप में एकदम तब्दील हो जाता है। जो स्पिरिट टॉर्टोइज था वो अपना हर एक स्पाइक उसके तरफ मारता है, लेकिन वो जो फ्लोरियल क्वीन थी उसको कुछ फर्क नहीं पड़ता। फ्लोरियल क्वीन फिर से उठता है और वो एक इतना खतरनाक अटैक करता है कि पूरा एरिया एकदम धुआं धुआं हो जाता है। और ये सब जैसे ही नाफुमी देखता है वो काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है। और तभी जो फिटोरिया थी वो फिलो को कहती है कि मैं यहाँ पे जो स्पिरिट टॉर्टोइज है उसके हेड को काट दूंगी, लेकिन तुम्हें इसका जो हार्ट है उसको डिस्ट्रॉय करना है, लेकिन ये याद रखना कि जो टाइमिंग है उसको एकदम मैच होना चाहिए। और इसके बाद ही वो क्यों कहता है कि अच्छा तो फ्लोरियल क्वीन भी आ गई है, हाँ। और उसके बाद वो कुछ बोलने ही वाला था कि तो भी तो भी एक जो पूरा वॉल था उसका वो तोड़ के लार्क और उसके बाकी साथी आ जाते हैं। और जैसे ही वो लोग वहाँ पे आते हैं वो एकदम देख के शौक हो जाता है कि वहाँ पे नाफुमी पहले से ही पहुँचा हुआ था। और वहीं पे जो बंदा था वो कहता है कि तुम लोग यहाँ पे कितना देर लगा दिया यहाँ पे आने के लिए, और वैसे भी तुमने यहाँ पे कितना टाइम वेस्ट कर दिया है। और तभी वो लोग कहते हैं कि देखो अब हमारा वर्ल्ड तो बचने वाला नहीं है, तो क्यों ना हम जितना ज़्यादा सोल हो सकते उतना ज़्यादा कलेक्ट कर ले। लेकिन तभी ग्लास कहते हैं कि नहीं, हम ये नहीं करेंगे, हमारा जो वेसल वेपन है, जो हमारा जो पावर है वो हमें ये सब करने को अलाउ नहीं करता, इसलिए हम तुम्हें मारेंगे और तुम्हें भी ये नहीं करना चाहिए। लेकिन तभी वो जो कियो था वो कहता है कि मैं इस बुक का कोई स्लेव नहीं हूँ, मैं इस वेपन का कोई स्लेव नहीं हूँ। इससे हमें पता चलता है कि ये जो बंदा था ये और कोई नहीं बल्कि दूसरे वर्ल्ड का एक हीरो था। और तभी वो अपने मैजिकल पावर से एक बहुत ही खतरनाक फ्लेम वाला बर्ड बना देता है और उसे नाफुमी रोकता है और उसके पीछे से ही जो फिलो और रफ्तालिया उसको अटैक करती है। लेकिन उसका जो बैरियर था वो ऑलरेडी बना हुआ था और ये बैरियर वही बैरियर है जो कि उसके हार्ट या फिर जो क्रिस्टल है उसके साइड में बना हुआ था। और ये जो बैरियर था इसका पावर और कोई नहीं बल्कि वही तीनों हीरोज दे रहे थे और उन तीनों हीरोज का जितना भी पावर था सब सोक कर लिया जा रहा था, जिसकी वजह से उनका जो हाल था वो बहुत ही बुरा हो चुका था। और ये देख के रीशा भी बहुत ज़्यादा चिल्लाती है और तभी नाफुमी बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है। और उसी तरफ जो स्पिरिट टॉर्टोइज है वो स्पाइक कंटिन्यू छोड़ने ही वाला था, बहुत सारा वो छोड़ देता है, लेकिन वहीं पर जो फ्लोरियल क्वीन थी वो पूरे एरिया को शील्ड से प्रोटेक्ट कर देती है, जिसकी वजह से कि एक भी स्पाइक नॉर्मल सोल्जर के ऊपर नहीं आता है। और वो जो स्पिरिट टॉर्टोइज थी और वहीं पे जो फ्लोरियल क्वीन थी उन दोनों के बीच में एक बहुत ही खतरनाक बैटल शुरू हो जाता है। और इसी तरफ जो, जो कियो था वो उनके ऊपर कंटिन्यूस अटैक करते रहता है अपने स्पेल से, लेकिन जो नाफुमी और बाकी के जितने भी लोग थे सब अपना अपना पावर से हर एक उसका अटैक को रोक ले रहा था। और तभी जो फिटोरिया थी वो फिलो को मैसेज करती है कि जल्दी से जाने के लिए और हार्ट को डिस्ट्रॉय करने के लिए, क्योंकि उनके पास और ज़्यादा टाइम नहीं था। और वो सब लोग वहाँ पर जाने के लिए तैयार हो जाते हैं और जो ओस थी वो वहाँ तक जाने के लिए जो पाथ था वो रेडी करता है, लेकिन तभी तभी वो जो कियो था वो अपना एक ऐसा मैजिकल पावर यूज़ करता है जिसकी वजह से जो ग्रेविटी था वो फिर से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और ये पावर और कहीं से नहीं बल्कि यही जो इंसान लोग मरे थे उनके सोल से आ रहा था। और वो इतना ज़्यादा शैतान हो चुका था कि वो एकदम जाता है और नाफुमी के सर के ऊपर कंटिन्यूअस कंटिन्यूअसली लात मारते रहता है और बहुत ही डेविलिश हंसते रहता है। वो इतना ज़्यादा लात मारता है कि नाफुमी के आंखों से एकदम खून निकलने लगता है। जो रफ्ताली थी वो एकदम रोने लगती है क्योंकि कोई भी एकदम मूव तक नहीं कर पा रहा था, वो ग्रेविटेशनल फोर्स इतना ज़्यादा था। और जो रफ्तालिया थी उसके रोने का आवाज़ सुनने के बाद वो जो क्यों था वो और ज़्यादा हंसने लगता है। वहीं पे वो सबका ये हालत देखने के बाद बहुत ज़्यादा हंसता है, लेकिन तभी उसको एक आवाज़ सुना देता है कि स्टॉप इट, ये रोको तुम अभी जितना जल्दी हो सके। और वो और कोई नहीं बल्कि रीशा थी और रीशा वहाँ पे खड़ी हो चुकी थी। सब लोग लेटे हुए थे जितने भी लोग थे, लेकिन वहीं पे रीशा अकेली खड़ी हुई थी और वो चलने लगी थी। ये देखने के बाद वही जो बंदा था वो एकदम डर जाता है कि तुम कैसे चल पा रहे हो, क्योंकि दो मिनट पहले तक तो तुम सबके पीछे छुप रहे थे और तुम्हारा कोई पावर ही नहीं था। और ये सुनने के बाद ही रीशा कहती है कि देखो मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ समझता हूँ, जैसे मैं कमज़ोर हूँ तुम भी मेरे जैसे ही हो, तुम भी कमज़ोर हो और तुम भी दूसरों के पावर के ऊपर रिलाई करते हो, तुम्हारा खुद का कोई पर्सनालिटी नहीं है, कोई पावर नहीं है। और ये सब सुनने के बाद ही वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कंटिन्यूसली उसके ऊपर अटैक किया जाता है, लेकिन जो रीशा थी सब अटैक को एकदम सह लेती है और इस अटैक की वजह से रीशा को काफ़ी ज़्यादा डैमेज होता है, इवन उसके आंखों के नीचे कट भी आ जाता है, लेकिन फिर भी रीशा खड़ी रहती है और कहती रहती है कि तुम काफ़ी ज़्यादा वीक हो, तुम्हारे पास खुद का कोई भी एबिलिटी नहीं है, कोई भी पावर नहीं है, और उसको बहुत ही बुरी तरीके से मैनिपुलेट करता है। और उसके बाद ही जो यो था वो और ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उसके ऊपर बहुत खतरनाक अटैक करता है, लेकिन रीशा एकदम आग आग के एकदम बीच से अपना स्वॉर्ड लेकर आता है और एकदम उसको ऊपर से चला जाता है, जिसकी वजह से कि जो कियो था वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। कियो उसके ऊपर कंटिन्यूस अटैक किया जाता है, लेकिन रीशा हर एक को डॉज करती है। और उसी तरफ जो ओस थी वो ओस कैसे भी थोड़ा आगे आती है और वो नाफुमी की तरफ देखता है और वो अपना जो मैजिकल स्पेल है वो मैजिकल स्पेल यूज़ करना चालू कर देती है। वो अपना जितना भी पावर था, जो स्पिरिट टॉर्टोइज का पावर था, वो सब नाफुमी को सौंपना चाहता था और नाफुमी भी वो जितना भी मैजिकल स्पेल था सब अपने अंदर कलेक्ट कर रहा था। और फाइनली फाइनली नाओफुमी के शील्ड में एक अलग ही ग्लो आ गया और वो और कुछ नहीं बल्कि जो वर्ल्ड का सबसे पावरफुल मैजिकल पावर था वो आ गया तभी नाओफुमी के पास। और ये देख के जो वहाँ पे जो कियो था वो भी काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है। और उसी तरफ जो ओस थी वो फिर से वो टनल अनलॉक कर देता है और वहाँ से जो लार्क का टीम और फिलो वो लोग चले जाते हैं वहाँ पे हार्ट को डिस्ट्रॉय करने। और ये सब देख के कियो उनको रोकने के लिए जाता है, लेकिन तभी वहाँ पे रीशा आ जाती है और कहती है कि अभी मैं तुम्हारा ओपोनेंट हूँ और तुम मेरे से लड़ाई करो। और फिर वो दोनों लड़ाई करने लगते हैं। और इसी तरफ जो रफ्तालिया थी वो नाफुमी को कैसी भी हालत से उठाती है और नाफुमी कहती है कि मुझे नहीं पता कि जो रीशा है वो इतना, उसको पास इतना एबिलिटी कहाँ से आया, जब हम सारे लोग मूव नहीं कर पा रहे थे लेकिन फिर भी वो खड़ी हो गई। क्या पता इसका जो मैनिपुलेटिंग पावर था जो कि वो ओल्ड लेडी कह रही थी शायद इसी पावर की वजह से ये इतना मूवमेंट कर पा रही है। और हमें उस तरफ दिखाया जाता है कि जो रीशा थी वो बहुत ही अच्छी तरीके से लड़े जा रही थी और वो कंटिन्यूसली कह रही थी कि तुम्हारे पास कोई पावर नहीं है, तुम दूसरों के पावर के ऊपर रिलाई करते हो, तुम्हारा जो मैजिक है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। और ये सब सुन के जो कियो था वो कहता है कि अच्छा तो देखो ये सिंपल मैजिक ही तुम्हारा जान लेगा। और कियो अपने मैजिक से दो बहुत ही खतरनाक मॉन्स्टर ला देता है, लेकिन वहीं पे वहीं पे जो रीशा थी उसके पूरा बॉडी ग्लो करने लगता है और वो दोनों ही मॉन्स्टर को बहुत ही आसानी से एकदम एकदम मार देता है। और उसके बाद वो फिर से उसको कहता है कि देखो अब तुम कुछ नहीं कर सकते। और तभी जो कियो था वो उन तीनों हीरोज़ की तरफ देखता है और कहता है कि मुझे इनको लेकर भी कुछ करना चाहिए। लेकिन तभी रीशा कहती है कि तुम उनके प्रति कुछ करने का ट्राई भी मत करना। और तभी रीशा अपने स्वॉर्ड से एक ऐसा एरो टाइप का फेंकता है जिसकी वजह से कि वो जो कांच था वो एकदम टूट जाता है और जो तीनों हीरोज थे वो रिलीज हो जाते हैं। और वहीं पे रीशा कहती है कि तुम अभी अपना माफ़ी मांग लो, नहीं तो अभी अभी मैं तुम्हें मार डालने वाला हूँ। लेकिन तभी जो कियो था वो कहता है कि मैं तुमको मारूंगा फिर अपना जान गंवाऊंगा और वो कंटिन्यूसली अटैक करने लगता है। लेकिन जो रीशा थी वो कंटिन्यूस रोके भी जाता है। और उसी तरफ जो ओस थी वो कहती है कि नाफुमी प्लीज़ मेरे को मार दो, रीशा एकदम सच कह रही कि ये जो कियो है ये काफ़ी ज़्यादा झूठ है, तुम्हें कुछ नहीं पता कि ये आगे क्या करने वाला है। और हमें फिर एकदम सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखा जाता है कि वो लार्क और उसके साथ ही सब वहाँ पे पहुँच तो जाते हैं, लेकिन वो जो हार्ट था वो कंटिन्यूसली अटैक किया जा रहा था। और उसी तरफ जो फिटोरिया थी वो उसने फिलो को मैसेज दे दिया था कि जल्दी से अभी उसका हार्ट डैमेज करने, क्योंकि अभी ये जो स्पिरिट टॉर्टोइस है ये सबसे खतरनाक पावर यूज़ करने वाला है जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्शन आने वाला है। और तभी जो फिटोरिया थी वो नोटिस करती है कि आसमान में फिर से एक मल्टीकास्टर रिचुअल मैजिक चालू होने लगा, लेकिन उसका जो पावर था वो इस स्पिरिट टॉर्टोइस मॉन्स्टर का जो पावर था उसको उतना ज़्यादा रोक नहीं पा रही थी। और तभी हमें इस तरफ दिखाया जाता है कि जो फिलो थी वो जल्दी से ग्लास को वही ड्रिंक दे देता है जो कि एकदम एक्सपी बूस्ट कर देता है और कहता है कि अभी जल्दी जाओ और इनको इस जो हार्ट है इसको डिस्ट्रॉय कर दो। और तभी जो टेरेस थी वो अपना पावर रिलीज करता है।
तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं तुम सबको बताना चाहता हूँ कि अगर तुम्हें एनिमे रिलेटेड कुछ भी खरीदना है लाइक मांगा, मर्चेंडाइज, पोस्टर, तो तुम हमारे वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो, वहाँ पे कुछ कमाल के प्रोडक्ट्स का लिंक दिया गया है, तो ज़रूर से चेक करना। तो चलो वीडियो में वापस आते हैं।
और उसी तरफ जो फिटोरिया थी वो एकदम अपना फुल स्पीड में दौड़ के जाता है और वही वहीं पे जो स्पिरिट टॉर्टोइस गले में मारता है और एकदम आर पार हो जाता है, जिसकी वजह से उसका जो मैजिकल पावर था वो भी रुक जाता है और जो स्पिरिट टॉर्टोइस का गला था वो एकदम नीचे गिर जाता है। और हमें उसी तरफ दिखा जाता है कि फिलो को वो सिग्नल मिल जाता है और वो दोनों मिलकर एकदम अटैक करता है, जिसकी वजह से जो हार्ट था वो एकदम एकदम टूट के बिखर जाता है। और वहीं पे सीन फिर से प्रेजेंट में आता है और हमें दिखा जाता है कि जो कियो के पास जो क्रिस्टल था उसके साइड वाला जितना भी बैरियर था वो एकदम टूट जाता है और कियो एकदम दुख के मारे चिल्लाने लगता है, लेकिन तभी वो फिर से हंसने लगता है और कहता है कि तुम्हें क्या लगा मैं इतना जल्दी हार जाऊंगा, ये जो प्रोटेक्शन लेयर है ये मैंने ऑलरेडी इमरजेंसी के लिए रख लिया था। और ये सब देखने के बाद ही वो नाफुमी की तरफ देखता है और नाफुमी फिर से फिर से अपना जो रेड शील्ड है उसको यूज़ करने वाला था। उसका पूरा जो शील्ड था वो लाल हो गया और एकदम वो रेड शील्ड में ट्रांसफॉर्म हो गया। उसके बाद नाफुमी रफ्तालिया को कहता है कि रफ्तालिया अगर मैं ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हो गया तो उसके बाद तुम संभाल लेना। उसके बाद नाफुमी अपना स्पेल यूज़ करने लगता है, उसका शील्ड में फिर से आग लगता है। वो कहता है कि तुम अभी ड्रैगन के जॉ के नीचे मरने वाले हो। और ये उस सब बोल ही रहा था कि अचानक से अचानक से उसको क्या फील होता है और उसका जो पूरा रेड शील्ड था वो एकदम बुझ जाता है और फिर से वो नॉर्मल में आ जाता है। और ये देखने के बाद ही जो कियो था वो बहुत ज़्यादा हंसने लगता है और कहता है कि तुम इतना भी नहीं कर पाए, तुमने इतना ज़्यादा पहले तो शो ऑफ किया और उसके बाद बस ये तुम तो एकदम फुस निकले। और ये सब से ही जो नाफुमी था वो उसको कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये कैसे हुआ। लेकिन तभी वहाँ से ओस कहती है कि शील्ड हीरो अभी वो वक्त आ गया कि जो पावर मैंने तुम्हारे शील्ड में डाला था उसको यूज़ करने का। और उसके बाद नाफुमी अपने शील्ड की तरफ देखता है और वो शील्ड एकदम बदल जाता है और उसमें जो स्पिरिट टॉर्टोइज हार्ट शील्ड था वो अनलॉक होता है। एंड ट्रस्ट मी गाइज, ये जैसे ही अनलॉक हुआ नाफुमी के पीछे दो विंग्स आ गए। नाफुमी का जो शील्ड था उस शील्ड में दो स्टैंड आ गया और सामने एक जो एमिंग का चीज़ होता है वो भी आ गया। और ये देखने के बाद ही नाफुमी समझ गया कि ये कितना ज़्यादा पावरफुल है। और नाफुमी ने वही क्रिस्टल के ऊपर पॉइंट किया और अपना जितना भी पावर था सब डाल दिया उसमें उसको ब्लास्ट करने के लिए। वो मैजिकल स्पेल इतना ज़्यादा ताकतवर था कि वो सिर्फ जो क्रिस्टल था उसको ही नहीं तोड़ा बल्कि पूरा स्पिरिट टॉर्टोइज के शरीर के बाहर चला गया और एकदम आसमान तक चला गया, जो कि बाहर जितने भी लोग थे सब देखा। और उसके बाद सीन फिर से प्रेजेंट में आता है और हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे जितना भी क्रिस्टल था सब एकदम टूट के बिखर जाता है और वहीं पे वहीं पे जो ओस थी वो एकदम नीचे गिर जाती है और सब काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। और उसी स्पॉट पे लार्क और उसके साथी भी आ जाते हैं, लेकिन तभी पीछे से जो कियो था वो एकदम एकदम कहता है कि तुमने मेरा सब प्लान चौपट कर दिया। लेकिन वो फिर से हंसने लगता है और कहता है कि नहीं मैं तो बस मजाक कर रहा हूँ, मेरा जो असली मकसद था, मेरा जो असली गोल था मैं उसको पूरा कर लिया हूँ। और उसके बाद नाफुमी कहता है कि तुम करना क्या चाहते हो। और तभी वो जो कियो था वो दिखाता है कि एक ऐसा बॉटल दिखाता है, एक ऐसा ट्यूब दिखाता है जहाँ पे उसने ऑलरेडी जितना भी सोल था उसका पावर कलेक्ट कर लिया था। और फिर जो क्यों था वो एक ड्रॉप डालता है उसका और नीचे एक पूरा होल बन जाता है जिसके अंदर वो एकदम जंप मार देता है। और जंप मारने से पहले कहता है कि शील्ड हीरो और रीशा मैं तुम लोग का जान ज़रूर से लूँगा। और उसके बाद वो लोग सब एकदम उसके पास चली जाती है और उस कैसे भी अपना आँख खोलती है और कहती है कि तुम अब से कभी भी अपना रेज शील्ड यूज़ मत करना, क्योंकि अभी तुम्हारे पास वो जो स्पिरिट टॉर्टोइज शील्ड है और जब तक तुम अपने जो गुस्सा है उसके ऊपर काबू रखोगे तुम स्पिरिट टॉर्टोइज का शील्ड को यूज़ कर पाओगे। और उसके बाद लार्क, टेरेस और ग्लास एकदम उस होल के पास चले जाता है और टेरेस कहती है कि मुझे लगता है कि ये जो होल है ये हमें हमारे ही वर्ल्ड के साथ कनेक्ट कर रहा है, इसलिए हमें यहाँ पे जाना ही होगा, हमें क्यों को रोकना होगा और जितना भी वो यहाँ से सोल लेके गया था हर एक सोल को हमें इस वर्ल्ड में फिर से वापस भेजना होगा। और वो लोग ये क्या कि एकदम जंप मार देते हैं और तभी जो नाफुमी है वो एकदम होल की तरफ जाता है, लेकिन वो उसको टच भी नहीं कर पाता क्योंकि वहाँ पे लिखा था कि जो चार कार्डिनल हीरोज़ है वो दूसरे वर्ल्ड में नहीं जा सकते। लेकिन तभी वहाँ पे जो उसका स्पिरिट टॉर्टोइज शील्ड था वो एकदम ग्लो करने लगता है और उसको एक परमिशन मिल जाता है और वो वहाँ पे भी जा सकता था। और तभी जो ओस थी वो कहती कि अभी जल्दी जाओ नाफुमी, तुम और टाइम वेस्ट मत करो। और ये सुनने के बाद ही नाफुमी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल था, वो नहीं चाहता था कि ओस को इसी हालत में रखे, लेकिन फिर भी वो जो रफ्टालिया और फिलो उन दोनों को कहते हैं कि जल्दी से चलो, हमें यहाँ से भी जाना होगा, हमें जो लार्क है और उसके टीम को हेल्प करना होगा। और वो दोनों भी काफ़ी ज़्यादा रोने लगते हैं और वो एकदम रीशा का हाथ छोड़ के उसके पीछे आ जाते हैं। और तभी नाफुमी कहते हैं कि रीशा तुम यहीं पर आना, लेकिन तभी रीशा कहती है कि नहीं, मैं अभी आप लोगों का एक कॉमरेड हूँ, इसलिए मुझे आपके साथ ही जाना है। और रीशा भी अपने एकदम आंसू भरे आंख लेके वहाँ पे चले जाते हैं और एकदम हॉल में जंप मार देते हैं। और उसी तरफ जो ओस थी वो एकदम उसका आंखें बंद होने को आ रहा था, उसके आंखों में आंसू थे और वो कहती है कि अगर मैं फिर से कभी भी रिबॉर्न हुई तो मुझे शील्ड हीरो के साथ ही काम करना है, मुझे तुम लोग का सच्चा कॉमरेड बनना है। और ये कहने के बाद ही ओस्त अपना आंखें बंद कर लेती है और उसका जो पूरा बॉडी था वो एकदम वैनिश हो जाता है। और उसी तरफ हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो स्पिरिट टॉर्टोइज था उसका भी पूरा बॉडी एकदम वैनिश होने लगता है और उसमें से छोटे छोटे सोल निकलते हैं और जैसे ही वो मिट्टी के ऊपर गिरता है वो एकदम एक बहुत ही बढ़िया सा घास बन जाता है। और वहीं पे जो फिटोरिया थी वो नीचे बैठ के प्रेयर करती है। सो गाइज अभी तुम लोग ही बताओ कि आगे वो लोग कौन से वर्ल्ड में जाएंगे और उस वर्ल्ड में जाके और क्या-क्या होने वाला है और इस वर्ल्ड में फिर क्या होने वाला है। बहुत सारे क्वेश्चन है और आगे आने वाले वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे। तो मिलते हैं आगे आने वाले किसी वीडियो में। Till then bye bye, stay safe.